जब आप अपने किसी दोस्त को फोन करते हैं, क्या आप उसे उसका नाम लिए बिना ही बात कर सकते हैं? नहीं, उसका नाम लेना आपके लिए जरूरी होता है। इसी प्रकार हमें हर जीव को कोई नाम देना आवश्यक है। इसे ही नोमेनक्लेचर या पारिभाषिकी या नामकरण कहा जाता है। जीवों को नाम देना ही नोमेनक्लेचर या पारिभाषिकी या नामकरण है। विद्यार्थी मित्रों, नामकरण की संज्ञा जानने के लिए हम एक उदाहरण लेते हैं। हम हर रोज कई लोगों से मिलते हैं, जैसे हमारे सगे संबंधी, मित्र एवं शिक्षक, पड़ोसी इत्यादि। हर एक अपने नाम से जाना जाता है। हर एक को अपना खुद का नाम होता है, जैसे नाम और उसके घराने का नाम। एक परिवार में जितने सदस्य होते हैं उन सबके घराने का नाम एक ही होता है। हर एक सदस्य का अपना नाम बदल जाता है। उदाहरणार्थ श्री आनंद कामत, इनके परिवार की जानकारी हम लेंगे। मान लीजिए श्री आनंद कामत के तीन बच्चे हैं, शिरीष, सिद्धार्थ और माधवी। इसीलिए उनके नाम कुमार शिरीष आनंद कामत, कुमार सिद्धार्थ आनंद कामत और कुमारी माधवी आनंद कामत ऐसे रहेंगे, जिनमें शिरीष और सिद्धार्थ इन दोनों के बच्चे कामत यही घराने का नाम इस्तेमाल कर सकते हैं, किंतु कुमारी माधवी विवाह होने के बाद ससुराल चली जाएगी, इसलिए उसके घराने का नाम विवाह के बाद बदल जाएगा। इसके अतिरिक्त कामत कुटुंब के बाजू में रहने वाली दो पड़ोसी हैं, रेड्डी और कुलकर्णी। उनके घराने के नाम अलग हैं क्योंकि ये दोनों परिवार कामत परिवार से संबंधी परिवार नहीं हैं, इसीलिए इनके घरानों के नाम भी अलग-अलग हैं। उदाहरण के लिए बैंगन, इस पौधे के अन्य नाम भी हैं जैसे ब्रिंजल्स, वांग। उसका अर्थ है इस पौधे के एक से अधिक नाम है। इस कारण इस पौधे का अध्ययन करते समय संभ्रम की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। इसीलिए कार्ल लिनायुस ने नामकरण की पद्धति शुरू की जो पूर्णतः वैज्ञानिक दृष्टिकोण पर आधारित है। कार्ल लिनायुस ने जीवों के नाम में दो शब्दों को लाने की पद्धति शुरू की थी। इस पद्धति को बिनोमियल नोमेनक्लेचर या द्विचरण नामकरण पद्धति कहा गया। बच्चों, क्या आपको पता है कि लिनायुस ने अकेले ही लगभग दस हजार जीवों का इस पद्धति से नामकरण किया है? उनके इस महत्वपूर्ण योगदान के कारण उन्हें फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहा जाता है, अर्थात वर्गीकरण के पिता। अब हम द्विचरण नामकरण के कुछ महत्वपूर्ण नियमों के बारे में जानेंगे।
प्रत्येक नाम में दो शब्दों का समावेश होता है। वर्गीकरण के समय संघ और प्रजाति अंतिम शब्द होते हैं, वे जीव के नाम का निर्देश करते हैं। पहला शब्द संघ को दर्शाता है और दूसरा शब्द प्रजाति को दर्शाता है। ये शब्द ग्रीक या फिर लैटिन भाषा से लिए होते हैं। यदि हम स्वयं लिख रहे हों तो हमें इन दोनों शब्दों के नीचे एक रेखा खींचनी होगी। यदि हम उन्हें छाप रहे हैं या टाइप कर रहे हैं तो वे इटलिक के ढांचे में होंगे। संघ के नाम की शुरुआत कैपिटल अक्षर से की जाती है, जैसे मैंगिफेरा। प्रजाति का नाम छोटे अक्षरों में होता है, जैसे इंडिका। विद्यार्थी मित्रों, आप लोगों के लिए एक गतिविधि है, उसका जवाब आप अपनी नोटबुक में लिखिए। नीचे दिए गए उदाहरण में सजीवों की प्रजाति एवं नस्ल पहचानिए। एक, सालमोनेला टाइफी। दो, हिबिस्कस रोजा सिनेंसिस। विद्यार्थी मित्रों, आपके जवाब यहां से जानिए। जवाब एक, सालमोनेला टाइफी। सालमोनेला ये प्रजाति है और टाइफी ये नस्ल है। दो, हिबिस्कस रोजा सिनेंसिस में हिबिस्कस ये प्रजाति है और रोजा सिनेंसिस ये नस्ल है। विद्यार्थी मित्रों, अब आपके लिए यहाँ पर ध्यानपूर्वक पढ़ने का और जानने का पाठ है। इस वीडियो में हमने जाना कि जीवों को पहचानने में सामान्य नामों के इस्तेमाल से किसी प्रकार की सीमाएं निर्माण हो सकती है। इन्हीं सीमाओं के कारण कार्ल लिनायुस ने द्विचरण नामकरण पद्धति का आरंभ किया था। बच्चों, अब आप द्विचरण नामकरण के नियमों से भी परिचित हैं। इसी कारण अब आप आपके आसपास दिखने वाले प्राणियों के वैज्ञानिक नामों को खोजने का अवश्य प्रयास करें। इसके साथ ही इन जीवों का नाम लिखते समय नामकरण की ये द्विचरण पद्धति का अनुसरण करने का प्रयास भी करें।